राजत के बिधायक दल की बैठक जो है वो आप समाप्त हो चुके है नेता धीरे धीरे बाहर निकल रहे हैं उन्हेंने बड़ी बात कर दी है कर रहे हैं कि पांस तरीकों जो पाटी के अस्थापना दिवा से सिल्वर जुबली जो बनाई जाएगी उसमें जो है लालु परशा लाज चल रहा है और वो वर्ट्यूल माध्यम सही अपने विधायकों के साथ अपने पांटी पदाधिकारियों के साथ जुडेंगे तो बड़ी बात कर दी है आर्जेडी के विधायक बाहरा करके और कहा है कि जिस तरह से सरकार हर मौचे पर फिल रही है चाहे वो पार्टी का रास्टी जनता दलका सिविली जूली मना जाया कि पजिस्वां वर्ष कांट बनाया जाया कि कुरोना काल में सरकार ने नियम बनाया है दिपक्ष के लोगों को रोकनिक है लेकिन उसका भी पालन करते हुए हम लोग पूरे विहार में परकांट से लेकर गाउं से लेकर जिला से लेकर पर्देश तक हम लोग अस्थापना दिवस अपने पार्टी के मनाने का काम करेंगे जो सरकार का गाइडलाइन है उसके अनुरूप ही हम कार्शकरम को करेंगे और इस अस्थापना के बाद पाटी का ग्रहत कार्शकरम बनेगा जो 6 जुलाई के बाद हम लोग बैठेंगे हमारे नेता तेजलसी परसाद जादोजी बैठेंगे और पूरे विहार का कार्च करम बनेगा और जो सरकार की कम्या है जो घपले हुए है जो विधायकों का योजना दोदू करोर रुपया ले लिया गया है हम तो यही आरोप लगाएंगे यह दोदू करोड रुपिया कहीं ने कहीं बीदेशों में यह पैसे भेजे जा रहे हैं चाहे वो सिंगापूर हो चाहे वो मरिशस हो तो कि इसका पिछले वार भी जो हम लोगों ने दिया था करोना काल में अपने योजना का पैसा कि असका भी इसाव हमारे नेता ते ज aula शाजादों ने मागा कहर नहीं मिला और और इस बार भी हमारे नेता ने मांग किया था सर्कार चे ति जो जो विधाय का पैसा लगा है उनके अनुसंसा पर उनके छेतर में चाहिए यह लेकिन सरकारण ने नहीं की और आधर्नी पर लालू परसादयादुजी जो हमारे रास्ती अध्यक्ष है अभी डॉक्तर की सला से वह चल रहे हैं अगर डॉक्तर ने इजाज़त दिया वह हमारे नेता पटना आएंगे और नेता जब तक डॉक्तरों की सला नहीं होगी वह पटना में नहीं होगे निशित उसे वर्चुल में सामील होंगे और पूरे देश को वह समधित करने का काम कर सवाल है कि डॉक्तर के सला से ही नकसब काम होगा वह इलाजरत है तो जैसे ही डॉक्तर इजाज़त देगा पटना आने को वह पटना आएंगे लोगों से मिलने करें तो क्या है यह आपना दिवस के बाद क्या उतजैसर के प्रोग्राम है प्याय घुमने करी पूरे बिहार म से हम लोग उस सवाल को अबर्गेता बेस्पर सा जाद उठाएंगे और हम लोग उठाने का काम करें तो सुना आपने अर्जेली के विरहाइक है जो पार्टी के बैठा से निकलने के बाद मीडिया से बात करते है कि जिस तरह से लोगों के आवाजों को दबाया जारा है नि झाल